ये खामोशी का जहर नसों में उतर न जाए, आवाज की शिकस्त गवारा न कर अभी। नमस्कार, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं ghumta hua aaina. गुजरात और हिमाचल प्रदेश में अब नई सरकारें आ गई हैं। आप जानते ही हैं कि 8 तारीख को विधानसभा चुनाव के नतीजे आए, जिसमें से एक बीजेपी के खाते में गया और एक कांग्रेस के खाते में गया। बीजेपी की सरकार दोनों राज्यों में थी, लेकिन अब दो में से एक ही राज्य फिर से उसे मिला है और दूसरा राज्य कांग्रेस के पास चला गया। चुनावी नतीजों का विश्लेषण अगर इस नजरिए से करें तो कहा जा सकता है कि कांग्रेस को बड़ी जीत मिली है। जिस बीजेपी ने पूरे देश में खुद को अजेय समझ लिया, यानी ऐसी पार्टी जिसे कोई हरा नहीं सकता है वैसा समझ लिया, उस बीजेपी को हराकर कांग्रेस ने यह बता दिया कि उसमें अभी कितना दम बाकी है। लेकिन आप अखबारों को उठाकर देखिए, न्यूज़ चैनल की चर्चाएं सुनिए तो हर जगह केवल मोदी मोदी का शोर सुनाई देगा। 8 तारीख को तमाम चैनल यही दिखाने में लगे थे कि कैसे बीजेपी ऐतिहासिक जीत की तरफ बढ़ रही है, किस तरह गुजरात में बीजेपी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मोदी मैजिक, मोदी लहर, मोदी है तो मुमकिन है जैसे जुमले फिर से हवा में तैरने लगे। ऐसा लगा मानो इन चैनलों के लिए देश का मतलब केवल गुजरात हो गया है और बाकी सारे राज्य नक्शे से बाहर हो गए हैं। एंकर्स ने बड़ी सुविधा से हिमाचल चुनाव के नतीजों की केवल सूचना दी, उस पर चर्चा में वक्त जाया नहीं किया। अगर करते तो फिर आका की चापलूसी के लिए पूरा समय नहीं पड़ता। दरअसल चैनलों में पिछले 2 दशकों से इन्हीं सब दिनों के लिए तो सारा माहौल तैयार किया गया है। देश को कांग्रेस मुक्त बनाने का सपना अकेले बीजेपी का नहीं था, बल्कि इसमें वो सारे लोग भागीदार थे जो इस देश के लोकतंत्र की मजबूती से खौफ खाते हैं। उन्हें टू मच डेमोक्रेसी होने की उलझन होती है। वे चाहते हैं कि एक व्यक्ति का शासन चले, उसी की पूजा सारा देश करे और असहमति, विरोध, विपक्ष ऐसे लोकतांत्रिक शब्दों की गुंजाइश खत्म हो जाए। इस सोच के कारण ही गांधी परिवार और कांग्रेस के खिलाफ पूरा माहौल पिछले 15-20 सालों से बनाया जा रहा था, जिसका शुरुआत में असर नहीं हुआ तो यूपीए को 2 बार सरकार बनाने का मौका मिल गया। लेकिन फिर जैसे ही अन्ना हजारे एंड कंपनी ने पूरा का पूरा जो है यूपीए को बदनाम करने के लिए और सत्ता से हटाने का जो दांव लगाया, जिसमें वो सफल हो गए, उसके बाद तो पूरे देश को भाजपा मय करने की कोशिशें हो गईं। माहौल ऐसा बना दिया गया मानो देश में सारी तरक्की, सारे काम मोदी जी के आने के बाद ही हुए हैं, उससे पहले कुछ हुआ ही नहीं था। अभी G20 की आप देखिए, G20 की अध्यक्षता भारत को मिली है, तो इसमें भी मोदी मोदी किया जा रहा है, जबकि इस अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सभी सदस्यों को बारी बारी से अध्यक्षता का मौका मिलता है। अभी भारत की बारी आई है तो भारत अध्यक्ष है। दरअसल इंडिया is BJP और बीजेपी is Modi, देश में फिलहाल इस राजनीति का दौर चल रहा है, लेकिन जो समझदार हैं वो जानते हैं कि एक ही दौर हर वक्त कायम नहीं रहता है, वो बदलता रहता है और फिर किसी और का जमाना आता है। हिमाचल प्रदेश चुनाव, उपचुनाव, दिल्ली एमसीडी के चुनाव, इन सब में बीजेपी हारी है। बीजेपी की ये हार इस बात का परिणाम है, रिजल्ट है कि देश में मोदी मैजिक गुजरात और न्यूज चैनलों तक ही सीमित है। जनता अभी पूरी तरह से सम्मोहित नहीं हुई है। तो आइए दोस्तों, आज आईने की नजर से पड़ताल करेंगे कि क्या मोदी मैजिक मीडिया का खड़ा किया हुआ शिगुफा है और क्या एक लंबे अरसे बाद जीत मिलने से कांग्रेस अब नयी राह पर आगे बढ़ेगी। लेकिन पहले बात करेंगे गुजरात के चुनाव परिणामों से, जिन्हें ऐतिहासिक करार दिया गया है। मगर सवाल उठता है कि क्या बीजेपी की इस जीत में लोकतंत्र की हार हुई है? आइए समझने की कोशिश करते हैं। आजादी के बाद जितने भी विधानसभा चुनाव गुजरात में हुए, उनमें इस बार सबसे ज्यादा सीटें हासिल कर बीजेपी ने इतिहास बना दिया है। बीजेपी ने 156 सीटें जीती हैं, जो एक रिकॉर्ड है। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल के काल में बीजेपी ने ये जीत दर्ज की तो कायदे से रिकॉर्ड भी उनके ही नाम दर्ज होना चाहिए था। मगर यहां भी जीत का सेहरा नरेंद्र मोदी के सिर ही सजा, क्योंकि ये मोदी जी ही थे जिन्होंने प्रधानमंत्री होने के बावजूद एक राज्य के चुनाव में इतना ज्यादा वक्त दिया। कम से कम 31 रैलियां मोदी जी ने की। घोषित तौर पर रोड शो तो नहीं किया, मगर मतदान के बाद पैदल सड़क पर निकलकर अघोषित रोड शो तो कर ही दिया। देश का प्रधानमंत्री सड़क पर निकला है, इस बात पर चुनाव आयोग भला कोई आपत्ति कैसे दर्ज कर सकता था। और ये कोई पहला मौका तो है नहीं जब मोदी जी पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगा हो। शमशान, कब्रिस्तान, कपड़ों से दंगाइयों की पहचान, वोट देने के दौरान कमल का चिन्ह दिखाना, ये सारे कारनामे भी आचार संहिता के खिलाफ होते हैं। मगर ये सारी बातें आई गई हो गईं, बल्कि कहीं न कहीं बीजेपी को जीत दिलाने में मददगार भी साबित हुई। अब गुजरात भी फिर से बीजेपी के कब्जे में आ गया है। पिछले चुनावों के दौरान 100 का आंकड़ा पार न कर पाने की कसर जो थी, वो इस बार बहुमत से कहीं अधिक सीटें हासिल कर पूरी हो गई हैं और ऐसा होना ही था। बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्रियों समेत कई संस्थाएं, संगठन सब बीजेपी को जिताने में लगे हुए थे। खुद मोदी जी 2 महीनों से जैसे गुजरात में ही बस गए थे। बीजेपी ने 3,500 से अधिक स्थानों पर जादूगर के शो कराए, 4000 जगहों पर नुक्कड़ नाटक किए गए, 1400 स्थानों पर live झांकी और विकास का गरबा नामक कार्यक्रम आयोजित किए गए। इसके अलावा प्रचार में करोड़ों रुपए बहाए। बीजेपी के पास जितने साधन और संसाधन हैं, कांग्रेस उसका मुकाबला नहीं कर सकती। बीजेपी सबसे अमीर पार्टी है, उसे सबसे अधिक चंदा मिलता है और इस वक्त लोकतंत्र में चुनाव का मतलब पैसा पानी की तरह बहाना है। अब शायद वो वक्त बीत गया है जिसमें गलती की सजा मिलती थी, गलत करने वाले के खिलाफ लोग खड़े होते थे, पीड़ित के साथ उनकी सहानुभूति होती थी। दरअसल न्यू इंडिया में नैतिक मूल्य भी नए हो गए हैं, इसीलिए शायद अब गुजरात के लोग इस बात से परेशान नहीं होते हैं कि बिल्किस बानो के बलात्कारियों को रिहा कर दिया गया या फिर नरोदा पाटिया दंगे में दोषी ठहराए गए मनोज कुकरानी की बेटी पायल को बीजेपी ने टिकट दिया था।
बिल्किस बानो के बलात्कारियों को संस्कारी कहने वाले सीके राउल जी ने बीजेपी की टिकट पर गोधरा से 35,000 वोटों से जीत दर्ज की है। पायल कुकरानी को 71% वोट मिले हैं और मोरबी में भ्रष्टाचार के कारण पुल टूटने के हादसे में 134 लोगों की जान जाने के बावजूद बीजेपी को जीत मिली है। तो बीजेपी की जीत पर मीडिया पागलों की तरह चिल्ला रहा है, मोदी जी की तारीफों के पुल बांधे जा रहे हैं, मगर कोई बीजेपी से यह सवाल करने की हिम्मत नहीं दिखा रहा है कि एक चुनाव जीतने के लिए सारी नैतिकताओं को भुला देना क्या सही था। मोदी जी ने अपना घर तो बचा लिया, उसे ऐतिहासिक जीत का सुरक्षा कवच भी पहना दिया, मगर क्या वो देश में लोकतंत्र को बचा पा रहे हैं? और गुजरात में बीजेपी ने चाहे जितना बड़ा तीर मार लिया हो, सत्ता तो फिर से 5 साल के लिए ही मिली है दोस्तों। और देश को यह नहीं भूलना चाहिए कि इसी गुजरात में 1985 में कांग्रेस ने माधव सिंह सोलंकी के नेतृत्व में 149 सीटें जीती थीं। तब न ऐसा मीडिया था और न ही ऐसा एकतरफा प्रचार था, लेकिन फिर भी कांग्रेस ने जीत का रिकॉर्ड बनाया था। अब कांग्रेस का रिकॉर्ड टूटा है तो कल बीजेपी का भी टूट सकता है। यही वक्त और राजनीति दोनों का दस्तूर है। बीजेपी फिलहाल इस दस्तूर को याद नहीं रख रही है। अपनी जीत की खुशी में मोदी जी ने कहा है कि बीजेपी को समर्थन वंशवाद और बढ़ते भ्रष्टाचार के खिलाफ लोगों के गुस्से को दिखाता है। अब यह समझना होगा कि आखिर मोदी जी कहां के भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। केंद्र में तो लगभग 9 सालों से उन्हीं की सरकार है और गुजरात में 27 सालों से बीजेपी की ही सरकार थी, जिसमें 12 साल तो खुद थे मोदी जी। तो फिर लोगों को किसके भ्रष्टाचार की शिकायत थी? क्या मोदी जी ने हिमाचल प्रदेश के संदर्भ में ये बातें कही हैं? क्योंकि वहां वंशवाद के उदाहरण के तौर पर अनुराग ठाकुर का नाम लिया जा सकता है और बात अगर भ्रष्टाचार की है तो जनता ने कांग्रेस को जिताकर बता दिया है कि उसकी शिकायत किससे थी, यानी बीजेपी की सरकार थी, जयराम ठाकुर वहां के मुख्यमंत्री थे। अजीब बात यह है कि मीडिया को इस वक्त हिमाचल प्रदेश भारत के नक्शे से बाहर नजर आ रहा है, यानी कि भारत के नक्शे में नजर ही नहीं आ रहा है मीडिया को हिमाचल प्रदेश, वरना इस राज्य में हुए सत्ता परिवर्तन पर भी उतनी ही बातें होती जितनी बातें गुजरात जीतने पर हो रही हैं। गुजरात की तरह हिमाचल प्रदेश में भी बीजेपी ने मोदी जी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ा था, लेकिन यहां बीजेपी को कांग्रेस ने हराकर यह साबित कर दिया कि अभी देश की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी बीजेपी को हराने का दम देश की सबसे पुरानी पार्टी में बाकी है। वैसे तो 2018 के चुनाव में भी कांग्रेस ने छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश इन राज्यों में बीजेपी को हराया था, लेकिन उसके बाद कांग्रेस को हार पर हार मिलती रही। इस साल यानी 2022 की शुरुआत में भी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में भी बीजेपी को जीत मिल गई। केवल पश्चिम बंगाल में उसे हार मिली।
जबकि कांग्रेस हर जगह हारी, उसके हाथ से पंजाब भी चला गया। इन पराजयों के कारण मीडिया को ये नैरेटिव सेट करने में और आसानी हुई कि कांग्रेस एक हारी हुई पार्टी है। इसी वजह से हिमाचल प्रदेश में भी कांग्रेस की जीत की बात न करके मीडिया में चर्चा इस बात की है कि बीजेपी केवल चंद वोटों से पीछे रह गई। अब चर्चा चाहे जिस एंगल से हो, सच तो यह है कि कांग्रेस को एक अरसे बाद जीत मिली है और एक राज्य की सत्ता भी। इस वजह से कांग्रेसियों का मनोबल अभी बढ़ा हुआ है और इसका असर आगामी विधानसभा चुनावों में जरूर देखने को मिलेगा। आपको बता दूं कि 2023 में 9 राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। सबसे पहले मेघालय, नागालैंड और त्रिपुरा में फरवरी मार्च 2023 में चुनाव होंगे। फिर अप्रैल मई में कर्नाटक में और साल के आखिर में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मिजोरम और तेलंगाना में चुनाव होंगे। इनमें अभी 2 राज्यों में कांग्रेस और एक राज्य में टीआरएस और बाकी राज्यों में बीजेपी की सरकारें हैं। तो 2024 में आम चुनाव हैं, यानी लोकसभा के चुनाव हैं, लेकिन उससे पहले 2023 भी चुनावी साल ही कहा जा सकता है, क्योंकि 9 राज्यों में तो विधानसभा चुनाव तय ही हैं। और इस बीच जम्मू कश्मीर में भी अगर चुनाव की तारीखें आ जाएं तो फिर यह संख्या 10 हो जाएगी। गुजरात या उत्तर प्रदेश जैसा भाजपा का जनाधार बाकी चुनावी राज्यों में नहीं है। राजनीतिक विश्लेषक इस बात को जानते हैं कि कर्नाटक इस बार बीजेपी के हाथ से फिसलता दिख रहा है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की वापसी तय है। टीआरएस के आगे तेलंगाना में बीजेपी की दाल ही नहीं गल रही है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में कांग्रेस बीजेपी को कड़ी टक्कर देगी और बहुत मुमकिन है कि इस बार भी सफलता कांग्रेस को ही मिलेगी। पूर्वोत्तर के राज्यों में बीजेपी ने अपना दखल जरूर बढ़ा लिया है, लेकिन वहां अब भी क्षेत्रीय पार्टियों का ही दबदबा ज्यादा है और अब तो टीएमसी भी बीजेपी के लिए परेशानियां खड़ी कर रही है पूर्वोत्तर में। तो कुल मिलाकर 2023 में बीजेपी के लिए जीत की संभावनाएं कम हैं और शायद इसीलिए मोदी जी अभी से सहानुभूति वोट हासिल करने के लिए विक्टिम कार्ड चलने से नहीं चूक रहे हैं। गुजरात की जीत के बाद बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि भारत के लोग जानते हैं कि शॉर्टकट राजनीति देश को नुकसान पहुंचाएगी। मोदी जी ने यह भी कहा कि इस चुनाव में जानने पहचानने का अवसर मिल चुका है। हर आलोचनाओं में से हमारे काम की चीज हमें खोजते रहना चाहिए, हमें सामर्थ्य बढ़ाते रहना है। झूठे आरोपों को सहने का सामर्थ्य बढ़ाना होगा, क्योंकि अब जुल्म बढ़ने वाला है। अब मानकर चलिए मुझ पर भी बढ़ने वाला है और आप सब पर भी बढ़ने वाला है। ये सहन नहीं कर पाएंगे, ये पचा नहीं पाएंगे और उसका जवाब यही है कि हमें अपनी सहन शक्ति बढ़ाना है। तो मोदी जी के इस भाषण को सुनकर समझा जा सकता है कि उनके महाशक्ति वाले अवतार की हकीकत क्या है। कितनी अजीब बात है कि देश के सबसे मजबूत सरकार देने का दावा करने वाले प्रधानमंत्री इस बात का सार्वजनिक ऐलान कर रहे हैं कि उन पर अब जुल्म बढ़ने वाला है। अगर देश के प्रधानमंत्री अपने पर जुल्म की आशंकाएं व्यक्त कर रहे हैं तो फिर इस देश के आम लोगों का क्या होगा? दलित, आदिवासी, किसान, मजदूर, महिलाएं, अल्पसंख्यक, ऐसे तमाम वर्गों पर जुल्म तो हमेशा ही होते रहे हैं। फिर वो लोग अपनी फरियाद लेकर कहां जाएंगे? प्रधानमंत्री क्या कांग्रेस का नाम लिए बिना उस पर यह इल्जाम लगा रहे हैं कि कांग्रेस बीजेपी पर, प्रधानमंत्री पर जुल्म करेगी? या फिर ये सब नरेंद्र मोदी के चुनावी रणनीति का हिस्सा है? क्योंकि जब जब वे खुद को पीड़ित के तौर पर पेश करते हैं उन्हें जनता से सहानुभूति मिल जाती है। तो क्या ये मानकर चला जाए कि मोदी जी भी ये जानते हैं कि बीजेपी अपने कामों के दम पर चुनाव नहीं जीत सकती, इसीलिए उसे लंबे वक्त तक इसी तरह के भावनात्मक कार्ड चलते रहने होंगे? तो कभी धर्म पर संकट का कार्ड, तो कभी खुद पर जुल्म का कार्ड। मोदी जी दरअसल ऐसी ही सारी बातों को चुनावों में तुरूप के इक्के की तरह, तुरूप के पत्ते की तरह चलते आए हैं। हैरानी की बात यह है कि मोदी जी रोना रो रहे हैं और उन पर जुल्म बढ़ेंगे, जबकि अमित शाह तो सबक सिखाकर चुनाव जीतने की बात कहते हैं। आपको याद दिला दूं कि 25 नवंबर को एक रैली में प्रचार के दौरान अमित शाह ने कहा था, गुजरात के एक रैली में कहा था कि बीजेपी सरकार ने 2002 के दंगाइयों को सबक सिखाया था, जिसके बाद राज्य में शांति कायम हुई। 2002 में गुजरात में क्या हुआ था ये पूरी दुनिया ने देखा है। तब एनडीए सरकार के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था, तत्कालीन मुख्यमंत्री उस समय नरेंद्र मोदी थे, तो उन्होंने नरेंद्र मोदी से कहा था कि किस तरह राजधर्म के पालन की सलाह दी थी, आपको याद है कि राजधर्म का पालन करो, ये भी देश ने देखा था। और अब अमित शाह कह रहे हैं कि तब बीजेपी सरकार ने दंगाइयों को सबक सिखाया था। उनके इस बयान पर एक पूर्व नौकरशाह ने चुनाव आयोग से आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायत भी की थी, मगर निर्वाचन आयोग को इस बयान में कुछ भी गलत नहीं लगा। 20 साल में देश में वाकई बहुत कुछ बदल गया है। राजनीति और चुनाव जीतने के तौर तरीके भी इस बदलाव का हिस्सा हैं, मगर इस बदलते भारत में राहुल गांधी फिर से पुराने भारत वाली भावना को जगाने के लिए एक लंबे सफर पर निकल चुके हैं और लगभग आधा से ज्यादा का सफर उन्होंने तय कर लिया है। देखिए रिपोर्ट। राहुल गांधी के नेतृत्व में निकल रही भारत जोड़ो यात्रा ने देश की राजनीति पर गहरा असर डाला है। इस बात को लोग आज माने या ना माने, लेकिन आने वाले वक्त में ये बात सच साबित होगी। मौजूदा दौर की राजनीति में किसी सभा या यात्रा का उद्देश्य चुनाव जीतना होता है या मतदाताओं से संपर्क साधने के लिए नेता जनता दरबार जैसी कवायदें करते हैं, मगर राहुल गांधी तो राजनीति का मुहावरा ही बदलते नजर आ रहे हैं। वे सही मायनों में गांधी जी की तरह की राजनीति कर रहे हैं। गांधी जी भी व्यापक उद्देश्यों को लेकर आंदोलन करते थे, जिसमें साध्य और साधन दोनों की पवित्रता पर जोर होता था। राहुल गांधी भी भारत जोड़ने के विचार से 3500 किलोमीटर की यात्रा पर निकले हैं, तो उसमें वे इसी विचार के इर्द गिर्द ही बातें कर रहे हैं।
आज के दौर में एक दो नेता भी ऐसे नहीं मिलेंगे जो लगातार इतने लंबे समय तक आम जनता के बीच जाएं, सफाई कर्मियों के गले में हाथ डालकर उनके साथ चलें, छात्रों के बीच घुल मिल जाएं, किसानों के साथ बैठें, मजदूरों से बात करें, बेझिझक महिलाओं का हाथ पकड़ें और महिलाएं बिना संकोच के उनके गले लग जाएं। ये सारी बातें आज की राजनीति में अजूबा लगेंगी, लेकिन राहुल गांधी ऐसे चमत्कारी दृश्य रोज दिखा रहे हैं। उनके ऐसा करने से भारत वाकई जुड़ता जा रहा है। लोग ये मान रहे हैं कि उनके बीच कोई ऐसा जनप्रतिनिधि भी है जो बातें करता ही नहीं, सुनता भी है और अपने लिए वोट नहीं मांगता, बल्कि उनके लिए बेहतर काम करने का वादा करता है। तो राहुल गांधी वाकई नए सिरे से भारत को उन मूल्यों के साथ एकजुट करने में लगे हुए हैं जो इस देश की पहचान हुआ करते थे। वे नफरत की जगह भाईचारे की बात कर रहे हैं। वे लोगों के बीच जाकर अपने ऊपर हुए जुल्मों का दुखड़ा नहीं सुना रहे हैं, बल्कि उनके दुख सुन रहे हैं। राहुल गांधी की ये बातें, उनके व्यवहार की ये जो खासियत है, वो कांग्रेस को फिर से उसके खोए हुए जनाधार को पाने में मदद करेगी, ये तय मानिए। खैर, शायर अब्दुल हमीद अदम ने ठीक ही फरमाया है कि तकलीफ मिट गई मगर एहसास रह गया, तकलीफ मिट गई मगर एहसास रह गया, खुश हूं कि कुछ न कुछ तो मेरे पास रह गया। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए db live. नमस्कार।